वचन। दिए गए प्रसंग को पढ़िए और समझिए। कहानियाँ सभी को अच्छी लगती हैं। एक दिन अध्यापक ने भी एक कहानी सुनाई। रामू नाम का एक चरवाहा प्रतिदिन अपनी बकरियाँ जंगल में चराने ले जाया करता था। एक दिन उसे मज़ाक सूझा। वह ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगा, बचाओ बचाओ, भेड़िया आ गया। वह बकरी को उठाकर ले गया। गाँव वाले लाठियाँ लेकर दौड़े दौड़े आए, पर उन्हें वहाँ कोई भेड़िया दिखाई नहीं दिया। उन्होंने देखा रामू पेड़ के पत्तों में छिपकर बैठा बैठा हंस रहा था। दिए गए वाक्यों में रंगीन शब्दों पर ध्यान दें तो यह स्पष्ट है कि रंगीन शब्द दो प्रकार के हैं। जैसे अध्यापक, चरवाहा, जंगल, उसे, भेड़िया, बकरी, पेड़। दूसरे वे जिनमें किसी प्राणी, वस्तु आदि के संख्या में एक से अधिक होने का बोध होता है, जैसे कहानियाँ, बकरियाँ, गाँव वाले, लाठियाँ, उन्हें, पत्तों। संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से किसी वस्तु, प्राणी के एक या एक से अधिक होने का बोध होता है, उसे व्याकरण में वचन कहा जाता है। हिंदी में वचन के दो भेद हैं, एक वचन और बहुवचन। सबसे पहले एक वचन के बारे में जानें। शब्द के जिस रूप से किसी वस्तु, व्यक्ति आदि के एक होने का बोध होता है, उसे एक वचन कहा जाता है। जैसे चिड़िया, फूल, खिलौना, शेर। अब जानते हैं बहुवचन के बारे में। शब्द के जिस रूप से किसी व्यक्ति या वस्तु आदि के संख्या में एक से अधिक होने का बोध हो, उसे बहुवचन कहा जाता है। जैसे चिड़ियाँ, बकरियाँ, लड़के, बोतलें।
चलो विभक्ति रहित संज्ञा शब्दों के एक वचन से बहुवचन बनाने के नियमों को देखते हैं। आ से अंत होने वाले अकारांत पुल्लिंग शब्दों के अंत में आ को ए करके एक वचन से बहुवचन बनाना। लोटा एक वचन है, जिसे लोटे कर दिया जाए तो बहुवचन बन गया। ऐसे ही कमरा एक वचन है, जिसे कमरे कर दिया गया तो बहुवचन बन गया। कुर्ता एक वचन है, जिसे कुर्ते कर दिया जाए तो बहुवचन बन गया। रास्ता एक वचन है, जिसे रास्ते कर दिया जाए तो बहुवचन बन गया। पंखा पंखे, तोता तोते। आ से अंत होने वाले अकारांत स्त्रीलिंग शब्दों के अंत में आ के बाद ए जोड़कर एक वचन से बहुवचन बनाना। माला एक वचन है, जिसे मालाएँ कर दिया जाए तो बहुवचन है। ऐसे ही सेना का सेनाएँ, महिला का महिलाएँ, कविता का कविताएँ, लता का लताएँ, शाखा का शाखाएँ, कन्या का कन्याएँ, लेखिका का लेखिकाएँ। अ से अंत होने वाले अकारांत स्त्रीलिंग शब्दों के अंत में अ को ए करके एक वचन से बहुवचन बनाना। बात एक वचन है, जिससे बातें शब्द बना है, जो बहुवचन है। ऐसे ही गाय एक वचन है, जिससे गाय शब्द बना है, जो बहुवचन है। पुस्तक एक वचन है, जिससे पुस्तकें शब्द बना है, जो बहुवचन है। कमीज एक वचन है, जिससे कमीजें शब्द बना है, जो बहुवचन है। सड़क सड़कें, मशीन मशीनें, दीवार दीवारें, मेज मेजें। ई से अंत होने वाले इकारांत और ईकारांत स्त्रीलिंग शब्दों के अंत में ई तथा ई को इया करके एक वचन से बहुवचन बनाना। नीति एक वचन है, जिससे नीतियाँ बना है, जो बहुवचन है। ऐसे ही जाति एक वचन है, जिससे जातियाँ बना है, जो बहुवचन है। तिथि एक वचन है, जिससे तिथियाँ बना है, जो बहुवचन है। लिपि एक वचन है, जिससे लिपियाँ बना है, जो बहुवचन है। नदी नदियाँ, साड़ी साड़ियाँ।
या अंत वाले स्त्रीलिंग शब्दों में अंतिम या को या करके एक वचन से बहुवचन बनाना। कुटिया एक वचन है, जिससे कुटियाँ शब्द बना है, जो बहुवचन है। ऐसे ही डिबिया एक वचन है, जिससे डिबियाँ शब्द बना है, जो बहुवचन है। चुहिया एक वचन है, जिससे चुहिया शब्द बना है, जो बहुवचन है। बिटिया बिटियाँ, गुड़िया गुड़ियाँ, बुढ़िया बुढ़ियाँ। जिन शब्दों के अंत में छोटा ऊ, बड़ा ऊ और औ की ध्वनि है, उनके अंत में ए जोड़कर एक वचन से बहुवचन बनाना। ऋतु एक वचन है, जिससे ऋतुएँ बना है, जो बहुवचन है। ऐसे ही गौ एक वचन है, जिससे गौएँ बना है, जो बहुवचन है। वस्तु वस्तुएँ, वधु वधुएँ। कुछ शब्दों के साथ गण, वृंद, जन लोग जोड़कर एक वचन से बहुवचन बनाना। छात्र एक वचन है, जिससे छात्रगण बना है, जो बहुवचन है। ऐसे ही प्रजा एक वचन है, जिससे प्रजाजन बना है, जो बहुवचन है। अध्यापक अध्यापक वृंद। गरीब गरीब लोग। विभक्ति सहित संज्ञाओं के बहुवचन बनाना। जिन संज्ञा शब्दों के साथ कारकों की कोई विभक्ति लगी होती है, उनका बहुवचन बनाते समय कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए। एक वचन से बहुवचन हेतु अंतिम अ तथा आ को ओ कर दिया जाता है, जैसे पत्र को का पत्रों को, अंगूर में का अंगूरों में, राजा ने का राजाओं ने, योद्धा ने का योद्धाओं ने। ऊ से अंत होने वाले उकारांत और ऊ से अंत होने वाले ऊकारांत शब्दों के अंत में बड़े ऊ को छोटे ऊ में बदलकर ओ जोड़ दिया जाता है, जैसे गुरु को, गुरुओं को, वधु ने, वधुओं ने। ई से अंत होने वाले इकारांत और ई से अंत होने वाले ईकारांत शब्दों के अंत में ई को ई में बदलकर यों जोड़ दिया जाता है, जैसे नदी में, नदियों में, चाबी को, चाबियों को, रात्रि में, रात्रियों में, नीति को, नीतियों को।
संबोधन के समय बहुवचन बनाते समय शब्दों का बहुवचन रूप ओ या यो हो जाता है, जैसे बालक, अरे बालको, छात्र, हे छात्रों, भाई, हे भाइयों, सिपाही, अरे सिपाहियों। विशेष जानकारी पर ध्यान दें। सम्मान या किसी के प्रति आदर प्रकट करने के लिए एक वचन के स्थान पर बहुवचन का प्रयोग किया जाता है, जैसे प्रधानमंत्री विदेश यात्रा पर गए, मेरी नानी जी बीमार हैं। इन वाक्यों में प्रधानमंत्री और नानी जी के लिए सम्मान प्रकट करने के कारण उनके साथ क्रमशः गए और हैं बहुवचन शब्दों का प्रयोग किया गया है। अभिमान या बढ़प्पन दिखाने के लिए प्राय एक वचन के स्थान पर बहुवचन का प्रयोग किया जाता है, जैसे नेताजी बोले, हम भ्रष्टाचार मिटाकर रहेंगे। गांधी जी कहा करते थे, हमें अपना काम स्वयं करना चाहिए। इन वाक्यों में नेताजी तथा गांधी जी के लिए हम और हमें बहुवचन शब्दों का प्रयोग हुआ है। कुछ संज्ञा शब्द सदा बहुवचन में ही प्रयुक्त होते हैं। दर्शन, हस्ताक्षर, समाचार, आँसू आदि। कुछ संज्ञा शब्दों का प्रयोग सदैव एक वचन में ही किया जाता है, जैसे वर्षा, पानी, दूध, घी आदि। भाववाचक संज्ञाएँ सदा एक वचन में ही प्रयुक्त होती हैं। शिष्टाचार के कारण आजकल तू एक वचन के स्थान पर तुम का प्रयोग किया जाने लगा है। कुछ शब्दों के साथ जब जाति।